आज की इस कक्षा में हम प्रश्नावली 6.3 के प्रश्नों को हल करेंगे। प्रश्न संख्या एक है, निम्नलिखित का गुणनफल प्राप्त करने के लिए उचित सर्वसमिका का उपयोग कीजिए। तो यहाँ कुछ सर्वसमिका हमने लिखा है, आप इसे देखें। A plus बी का होल स्क्वायर बराबर A square plus two A B plus B square. दूसरा है A minus B whole square equal to A square minus two A B plus B square. तीसरा है A plus B into A minus B equal to A square minus B square. चौथा है x plus A into x plus B equal to x square plus A plus B into x plus A B. इन्हीं चार सर्वसमिका का उपयोग करके हमें प्रश्न संख्या एक के सारे प्रश्नों को हल करना है। मैं इसका पहला वाला प्रश्न ए नंबर प्रश्न ले रहा हूं। तो यहां देखें x plus five और x plus five, तो इसे हम लिख सकते हैं x plus five का होल स्क्वायर। अब यहां देखते हैं कि ये हमारे जो चार सर्वसमिकाएं हैं उनमें से ये किसकी तरह है। तो आप देखें ठीक ये पहले नंबर की तरह है। यहाँ a plus B का होल स्क्वायर है और यहाँ x plus five का होल स्क्वायर है, बिल्कुल एक जैसा है। आ, तो यहाँ a की जगह पर क्या है, यहाँ x है। तो हम इसका जो दाहिना पक्ष है उसमें जहाँ जहाँ a है वहाँ x बैठाएंगे और जहाँ जहाँ b है वहाँ पाँच बैठाएंगे। तो यहाँ a स्क्वायर है तो ये हो जाएगा x स्क्वायर. इसके बाद टू है, a है तो a की जगह फिर x और b की जगह पाँच और प्लस b स्क्वायर यानी पाँच का स्क्वायर। तो ये हो गया x स्क्वायर प्लस दो पचे दस, दस और ये x, दस एक्स प्लस पाँच का स्क्वायर पच्चीस। तो यह ये हमारा गुणनफल आ गया। अब जो बाकी प्रश्न हैं ये आपको स्वयं से इन सर्वसमिकाओं के उपयोग से हल करना है। आ, मैं इसमें सिर्फ हिंट दे दे रहा हूं। देखिए बी नंबर, बी नंबर भी पहले वाले सर्वसमिका से ही हल होगा। ये पहला वाला सर्वसमिका, यहाँ सी नंबर है, इसमें दूसरा वाला आप मिला के देखिए, ये दूसरा वाला सर्वसमिका का प्रयोग होगा। डी नंबर में भी दूसरा वाला ही होगा। ई नंबर देखें तो ई नंबर देखें तो ये तीसरे नंबर के अनुसार है, तो ये तीसरे नंबर के प्रयोग से हम इसे हल करेंगे। आ, ये है, ये भी तीसरे नंबर के अनुसार है, एफ नंबर, ये तीसरा नंबर, ये फिर जी नंबर है, ये फिर पहले नंबर के अनुसार है। एच ये फिर तीसरे नंबर के अनुसार है। जो जो मैंने हिंट दिया सर्वसमिका कौन से सर्वसमिका से कौन सा प्रश्न हल होगा, उसे आ, उसका उपयोग करके आप ठीक इसी तरह से बनाएं जैसे ये मैंने पहला ए नंबर बनाया है। प्रश्न संख्या दो, सर्वसमिका का उपयोग कर निम्नलिखित को सरल कीजिए। यहाँ फिर हमारा ये सर्वसमिका है और इसका प्रयोग करके हमको इसे हल करना है। तो मैं इसका आ, सबसे पहले ए नंबर ले रहा हूं, five A minus three B का होल स्क्वायर। तो आ, सबसे पहले हम देखेंगे कि ये जो प्रश्न है आ, ये किस सर्वसमिका का उपयोग से हल होगा। तो इसको मिला के देखते हैं यहाँ, आ, ये five A minus three B, तो यहाँ देख रहे हैं ए माइनस बी का होल स्क्वायर, ये ठीक ऐसा ही है। तो यहाँ है हमारे सर्वसमिका में ए और उसकी जगह यहाँ पर है फाइव ए, और यहाँ बी है उसकी जगह यहाँ पर है थ्री बी। तो इसका जो दाहिना पक्ष है उसमें हम ए की जगह रखेंगे फाइव ए और बी के रख, जगह रखेंगे थ्री बी। तो ए स्क्वायर था वहां सर्वसमिका में, तो यहां हम लिखेंगे फाइव ए का whole square minus two into five A into three B और प्लस थ्री बी का होल स्क्वायर। तो ये हो गया फाइव ए का होल स्क्वायर, तो पांच क्या करेंगे तो पांच पच्चीस, पांच पच्चीस पच्चीस और ये ए स्क्वायर माइनस दो पच्चे दस तिहाई तीस, ये तीस हो गया और ये ए बी, और ये हो गया थ्री बी का होल स्क्वायर, तीन का स्क्वायर होगा पहले, तो ये हो जाएगा नाइन और ये बी स्क्वायर। तो ये हमारा गुणनफल आ गया। अब एक और प्रश्न लेते हैं जी नंबर।
ये है x square plus y square into x square minus y square. अब देखते हैं कि ये जो हमारा प्रश्न है किस सर्वसमिका के उपयोग से हल होगा। तो आप तीन नंबर देखिए, a plus b into a minus b, ठीक उसी तरह से यहां भी है x square plus y square और x square minus y square. तो यहां a है तो a की जगह हमारे प्रश्न में क्या है एक्स स्क्वायर, और यहाँ जो b है उसके जगह वाई स्क्वायर। तो यहाँ हम देख रहे हैं सर्वसमिका में दाहिनी ओर है a square minus b square, तो हम a की जगह एक्स स्क्वायर रखेंगे और b की जगह वाई स्क्वायर। तो आइए इसे रखते हैं, एक्स स्क्वायर का whole square minus y square का होल स्क्वायर, ठीक इसी तरह से हमने किया है। तो अब एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर यानी घात का घात, ये हमने घातांक वाले प्रश्न एक्सरसाइज में पढ़ा है। तो ये हो जाएगा x का घात चार और यहाँ हो जाएगा y का घात चार। तो ये हमारा गुणनफल आ गया। आ, एक और प्रश्न लेते हैं। ये प्रश्न है L, ये है एक दशमलव शून्य पाँच गुना शून्य दशमलव नौ पाँच। तो पहले हम एक दशमलव शून्य पाँच को इस तरह से लिख सकते हैं, एक जोड़ शून्य दशमलव शून्य पाँच, और इसे लिख सकते हैं एक घटाओ शून्य दशमलव शून्य पाँच। अब देखिए ये किस के किस सर्वसमिका के अनुसार आ गया। ये देखिए तीसरे नंबर के अनुसार हो गया। ए की जगह है एक और बी की जगह है जीरो दशमलव शून्य पाँच। तो फिर इसका जो दाहिना पक्ष है a square minus b square, वहाँ ए की जगह हम एक बैठाएंगे और बी की जगह जीरो दशमलव शून्य पाँच। तो हम बैठाते हैं, ये एक स्क्वायर होगा, एक का स्क्वायर, ये माइनस शून्य दशमलव शून्य पाँच का स्क्वायर यानी वर्ग। तो जब हम एक का करेंगे तो ये एक आ जाएगा और दशमलव शून्य पाँच को पुनः दशमलव शून्य पाँच से करेंगे तो ये आ जाएगा शून्य दशमलव शून्य शून्य दो पाँच। अब इसको दशमलव का घटाव आप जानते हैं, आप इसे घटाएं तो ये आ जाएगा शून्य दशमलव नौ नौ सात पाँच। तो ये हमारा गुणनफल आ गया। अब बाकी प्रश्नों का मैं हिंट दे रहा हूं कि ये किस सर्वसमिका के आधार पर बनेगा। तो पहला प्रश्न ए ए नंबर तो बना दिया हूं, बी नंबर ये देखिए, ये पहले वाले सर्वसमिका के एक नंबर जो है उसके अनुसार होगा। ये फिर दो नंबर सर्वसमिका के अनुसार होगा, ये पुनः दो नंबर के अनुसार होगा।
दो नंबर के उपयोग से होगा। ये सी है, ये तीसरे सर्वसमिका के प्रयोग से हल होगा। यहाँ पुनः ये सी तीसरे नंबर से होगा। आ, ये जी नंबर तो हमने कर दिया है, आ, हल कर दिया है। और ये एच नंबर देखिए, ये हमारा दूसरे नंबर सर्वसमिका से हल होगा। आ, एक नंबर है ना, सॉरी एच के बाद ये आई नंबर, तो आई में अब देखिए 106 का स्क्वायर है, तो जैसे हमने एल में किया है आ, ये वाले प्रश्न में, ठीक उसी तरह से इसको हल करेंगे। जहां हमने यहाँ लिखा था एक दशमलव शून्य पाँच के लिए एक दशमलव शून्य दशमलव शून्य पाँच, तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, एक सौ जोड़ छः और फिर एक एक सौ जोड़ छः लिखेंगे, तो फिर ये इसके अनुसार आ जाएगा, है ना। तो ये पहले नंबर के अनुसार आ जाएगा, तो ये पहला है। यह इक्यानवे है तो इसे हम सौ घटाओ नौ, सौ घटाओ नौ और उसका होल स्क्वायर करेंगे, तो ये दूसरे नंबर से हल होगा। अब यहां देखें तो यहां क्या हो जाएगा, दो सौ संतानवे है तो ये तीन सौ घटाओ तीन और यहां तीन सौ जोड़ तीन, है ना, तो फिर ये हमारा आ, इसके तीसरे नंबर के अनुसार हो जाएगा। और ये एल तो हमने हल कर दिया है। तो आशा है इस हिंट के अनुसार आप सारे प्रश्नों को हल कर लेंगे। प्रश्न संख्या तीन, सरल कीजिए। तो इसका मैं ए नंबर हल कर रहा हूं। ए नंबर है seven m minus eight n का whole square plus seven m plus eight n का होल स्क्वायर। तो हम लोग देख रहे हैं यहां पर कि ये वाला जो हमारा है seven m minus eight n का होल स्क्वायर, ये दूसरे नंबर सर्वसमिका के अनुसार है। तो इसको हम उसी तरह उसी सर्वसमिका के आधार पर एक्सपेंड करेंगे और ये जो दूसरा वाला यहाँ पर है ये पहले वाले सर्वसमिका के अनुसार है। तो पहले वाले सर्वसमिका का उपयोग करके हम इसे एक्सपेंड करेंगे और देखें क्या आता है। तो इसे एक्सपेंड करते हैं तो ये हो जाएगा seven m whole square minus two into seven m into eight n plus eight n का होल स्क्वायर। अब ये दूसरा वाला, ये इसे एक्सपेंड करते हैं तो ये seven m whole square plus two into seven m into एट एन और प्लस एट एन का होल स्क्वायर। अब ये सेवन एम का होल स्क्वायर ये हो जाएगा सात सत्ते उनचास एम स्क्वायर, उनचास एम स्क्वायर माइनस दो सते चौदह और चौदह को आठ से गुना करें, चौदह को आठ से गुना करके देखें, देखिए चौदह गुना आठ, दो सते चौदह गुने आठ, तो ये हो गया आठ चौके बत्तीस का, आठ चौके बत्तीस का दो हाथ बना तीन, आठ एक आठ और तीन ग्यारह। चलिए ये हो गया एक सौ बारह एम एन और ये हो जाएगा आठ एन का होल स्क्वायर, अठी अठी चौंसठ एन स्क्वायर प्लस ये सात सते उनचास एम स्क्वायर प्लस ये फिर हो जाएगा एक सौ बारह एम एन और ये अठी अठी चौंसठ एन स्क्वायर। यहाँ देख रहे हैं कि माइनस एक सौ बारह एम एन है और यहाँ प्लस एक सौ बारह एम एन है, तो ये हमारा कैंसिल हो गया। अब समान पदों को एक जगह लिखते हैं, तो ये उनचास एम स्क्वायर प्लस उनचास एम स्क्वायर और प्लस चौंसठ एन स्क्वायर प्लस चौंसठ एन स्क्वायर। तो ये दोनों समान पद हैं इसलिए जुड़ जाएंगे। तो नौ नौ अठारह का आठ हाथ मारा एक, चार चार आठ एक नौ अंठानवे एम स्क्वायर और ये हो गया एक सौ अट्ठाईस एन स्क्वायर। तो ये सरल होके हमारा ये आ रहा है अंठानवे एम स्क्वायर प्लस एक सौ अट्ठाईस एन स्क्वायर। इसी तरह से हम बाकी प्रश्नों को भी एक्सपेंड करके और उसको फिर हल करेंगे। प्रश्न संख्या तीन का बी, यह है p minus q whole square plus p plus q whole square plus two p g. आइए इसे हल करते हैं। तो ये p minus Q का होल स्क्वायर है, तो ये दूसरे नंबर सर्वसमिका के आधार पर हम इसको एक्सपेंड करते हैं। तो ये हो जाएगा p square minus two p q और प्लस क्यू स्क्वायर, और ये पहले सर्वसमिका के अनुसार होगा, तो ये हो जाएगा p square plus Q square plus two p q और ये फिर यहाँ पर है प्लस टू पी क्यू। तो यहाँ देख रहे हैं एक ये माइनस टू पी क्यू है और ये प्लस टू पी क्यू है, तो ये कैंसिल हो गया। तो अब यहाँ पर हो गया p square plus p square, two p square plus two Q square plus two P Q. तो इसमें से हम टू कॉमन ले लेते हैं, तो ये हो गया P square plus Q square plus P Q. तो ये हमारा सरल हो गया। तो इसी तरह से हम सी नंबर और डी नंबर को भी हल करेंगे। प्रश्न संख्या चार, दिखलाइए कि यहाँ ए बी और सी तीन प्रश्न है। दिखलाइए कि का अर्थात अर्थ ही हो गया कि यहाँ दो भाग है, ये है आपका एल एच एस, ये है एल एच एस और ये है आर एच एस। तो एल एच एस बराबर आर एच एस ये हमको दिखलाना है, यानी जो बायां पक्ष है उसका मान ये दाहिने पक्ष के अनुसार होगा, के बराबर होगा। तो आइए इसका मैं सी नंबर लेता हूं। तो सी नंबर में क्या है कि ये बायां पक्ष है और बराबर दाहिना पक्ष शून्य आता है। तो हम बायां पक्ष को हल करते हैं और देखते हैं, हमें इसे सो दिखाना है कि ये इसका मान शून्य आएगा। तो ये x minus y into x plus y, तो ये हमारे सर्वसमिका तीन नंबर जो है इसके अनुसार हो रहा है, तो ये हो जाएगा x square minus y square. ठीक उसी तरह से ये हो जाएगा y square minus z square और ये हो जाएगा z square minus x square. अब हम देख रहे हैं कि यहाँ एक्स स्क्वायर है प्लस एक्स स्क्वायर है और यहाँ माइनस एक्स स्क्वायर है, तो ये कैंसिल हो गया। ये वाई स्क्वायर माइनस यहाँ है, ये प्लस है, तो ये कैंसिल हो गया। उसी तरह से ये भी कैंसिल हो गया, तो क्या बच गया हमारा जीरो इक्वल टू ये आर एच एस आ गया। तो यही सब था हमारा, तो ये सत्यापित हो गया। ठीक इसी तरह से हम लोग ये मान लगा के ए और बी को भी हल करेंगे।